नमस्कार, हिंदी साहित्यवारता में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ दोस्तो, JRP हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतरगत हम एकाई तीन पढ़ रहे हैं इससे पहले हमने इसके चार लेक्चर कंप्लीट कर लिये थे और साथ ही साथ इसके अलावा जो कावे के प्रमुक लक्षन थे उनके बारे में भी हमने जो संस्कित के अचारे हैं या फिर आपके पाश्चाते विचारक हैं या फिर भारतिय जो आलोचक हैं अन्य जो हिंदी के आलोचक हैं वो कौन से चीज़ें उन्होंने परिभाशाएं कौन कौन से दी हैं ये सब चीज़ें हमने डिसकस पहले कर ली हैं चाल लक्षन में अगर आपने अभी तक वो वाले लक्षन नहीं देखे हैं तो आप उन्हें एक बार जरूर देख लीजे कौन से विद्वान या कौन से अचारे किस कारण को मानते हैं कि ये कावे का हेतु है या कावे का कारण है तो चलिए बिना देर किये शुरुआत करते हैं आज के लेक्षर की और सबसे पहले हम जान लेते हैं कि कावे का जो हेतु है उसे क्या कहते है या कावय हेतू क्या है तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हेतू शब्द का अर्थ है कारण तो देखिए हेतू शब्द को क्या माना जाता है कारण अर्थ इसका माना जाता है तो देखिए जिन कारणों से कावय की सरजना या रचना होती है उन्हें ही क्या कहा जाता है काव्य हेतु कहा जाता है मतलब की कौन कौन से ऐसे कारण है जिनकी वजह से काव्य की रचना होती है है ना तो उसे ही क्या कहा जाता है काव्य हेतु कहा जाता है तो ये चीज कई वार आपसे पूछा जा सकता है कि कावे हेतू किसे कहते हैं तो मतलब सिंपल सा है कि जिन कारणों से कविता या कावे या साहित्य की रचना होती है या उसकी सर्जना होती है या की चीज है उसे ही हम क्या कहते हैं कावे हेतू कहते हैं और इस संदर्व में जो सबसे महत्पूर्ण परिवाशा है वो किसकी है बाबु गुलावराय की है मैक्सिमम पुस्तकों में आपको ये मिल जाएगी तो यहां पर देखिए ये क्या कहते हैं कि आपके जो हेतु काव्य प्राय उन साधनों से है जो कवी की काव्य रचना में सह हाइक सिद्ध होते हैं उन्हें ही क्या कहा जाता है काव्य हेतु कहा जाता है तो देखिए कवीता को करने के लिए कौन-कौन सी हाइक चीज़े है जैसे आपके पास टेलेंट होना चाहिए है आपके पास तरक शक्ती होनी चाहिए बुद्धी होनी चाहिए ज्यान होना चाह प्रतिभा का मतलब सीधा सा टैलेंट से है आपके हुनर से है है ना कि आप में कितना जादा हुनर है तो प्रतिभा अगर नहीं होगी तो काव्य की सर्जना बिलकुल नहीं हो सकती maximum जितने भी आपके विद्वान हुए हैं चाहे संस्कित के हो चाहे पाश्चात्य हो या फिर आपके हिंदी के जो विद्वान हो उन्होंने प्रतीभा को ही ज्यादा तर तवज्जो या महत्व दिया हुआ है क्योंकि प्रतीभा के अभाब में हम कोई भी काम नहीं कर सकते बाद साहे साहीते रचना की ही ही हो चाहे फिर किसी दूसरी चीज़ की ही हो है ना कि आपके पास प्रतीभा का होना बहुत जरूरी है फिर उसके बाद जो दूसरी चीज़ आती है यह है आपका व्यूत्पत्ती तो भ्यूत्वत्वत्ति का मतलब है कि मानली जैप के पास talent तो है, लेकिन आपके पास तरक्षक्ती नहीं है, आपके पास उचीत-अनुचीत का भेध आप नहीं कर पा रहे हैं, तो आपकी जो talent है वो कही न कहीं पीछे रह जाता है, तो इसलिए ये मानते हैं कि कावे रचना के लिए सिर्फ प्रतीभा का होना निवारे नहीं है इसके साथ ही साथ कुछ लोग मानते हैं कि क्या होनी चाहिए आपके पास व्यूत्पत्ती होनी चाहिए उसको आप भाउग्यता भी कहते हैं है ना उसको आप पांडित्य के साथ करते रहते हैं और सी दीरे-दीरे हम उस चीज को सीखते हैं इसी को हम क्या गयते हैं कि अभ्यास तो कवीता में भी ये चीज देखने को मिलती है कि जिस तरीके से हम कोई दूसरा काम करते हैं उसमें हम पहले एकदम से निपुन नहीं होते हैं तो निपुनता लाने के लिए ही हमें अभ्यास की जरूरत पड़ती है और ये कावे हेतु का जो तीसरा प्रमुक कारण मान जाता है कावे का है ना तो इसलिए ये जो तीन चीज़ें हैं ये बहुत ही महतापूर्ण है इन में से जो सबसे जादा इंपॉर्टेट है वो है आपका प्रतीभा के बिना आप कर ही नहीं सकते कावे की रचना इसके अलावा और भी हैं चीज़ें कि अगर मान लीजाब कि वस्पृतिबा और वित्पृति के चलते ही आपकी कावे रशना नहीं हो पा रही है तो कुछ अन्य जो जिनको हम कवीता की प्रवृतिय गयते हैं कावे प्रवृतियां ठीक है तो वो हम आगे विस्तार से जानेंगे कि वो चीज़ें भी क्या है तो एक और चीज आपके लिए है कि जो चीज मैं यहां पर पढ़ा रहा हूँ अगर आपको इसका पीडियेप चाहिए होगा तो आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप के साथ जुड़ सकते हैं इसका लिंक दे दिये जाएगा और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है कई बार जो हमसे चूट जाती है यहां पर हम माइन में हमसे स्किप हो जाती है हमारे माइन से बताते बदाते तो उन चीजों को हम quiz के जरीए जो अपने टेलिग्राम ग्रूप है वहाँ पर quiz के जरीए उनको recollect करने की कोशिश करते हैं तो आप चाहें तो हमारे टेलिग्राम ग्रूप के साथ जूर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में आपको उसका link दे दिये जाएगा चलिए ये तो बात हो शास्तर है या सहीत्य शास्तर है इसकी जो प्राचीन या फिर आपको जो कावे लक्षन कहां पर दिये गए थे वो भी अगनि पुरान में ही दिये गए थे ठीक है हलांकि जो आपके भरत्मरी हुए हैं उन्होंने उस पर बात नहीं की है उन्होंने स्थीक होई परिभाष नहीं दी है, अगनी पुरान में ही हमें प्रत्थम परिवाशा मिलती है कावे लक्षनों की, तो ये दूसरी चीज है कि इसमें क्या है आपका जो इसका विचार किसका किया गया है, आपके कावे हेतुं का वो भी अगनी पुरान में ही सबसे पहले किया गया है, है ना, तो ये अब हम देख लेते हैं कि कावे हेतु के अंतरगत आने वाली जो प्रमुक आचारे हैं वो किस चीज को कावे का प्रमुक हेतु मानते हैं तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले एक तरफ हमने प्रस्तोता आचारे लेके हैं कि जो कौन सा आचारे है वो किस चीज को मानता है काव बार मिलान के लिए होगा, देखा होगा आपने किस तरीके से प्रशन बनने की संभावना रहती है, तो वो चीज मैंने आपके लिए यहां पर रखती है, एक चार्ट की जरीए देखिए, यहां पर सबसे पहले भामा है, भामा का जो समय है, यह कब था, भामा छटी शतापदी के आसपास विद्यमान थे, और इनकी जो प्रसिध रचना थी, वो कौन सी थी, वो कावेलंकार थी, ठीक है, और कावेलंकार में कौन कौन सी चीज़ें महतापून थी, वो हम पहले डिसकस कर चुके हैं, आप उसको एक बार जरूर देखते रहेगा, क्योंकि यह चीज़ें बार बार पढ़ने से ही याद रहती हैं, ऐसा नहीं है कि आपने आज पढ़ दिया, फिर उसके बाद आपने छोड़ दिया, आगे दौर पीछे चोड़ वाला काम नहीं करना है, जो चीज़ आप पहले पढ़ रहे हैं, उसको आप एक बार फिर से पढ़िए, तब ही आप आगे की चीज़ को continuity के साथ कर सकते हैं, तो बहामाय दिखिए, वो क्या मानते हैं कावे है तू को प्रतीभा, तो इनका मतलब मानना ये है कि जो आपका कावे है, उसका जो प्रमुख कारण है, वो आपकी प्रतीभा है, टैलेंट है, आगे ये क्या कहते हैं, दिखिए काव कभी-कभी स्फूरित होता है, तो ये कहता है कि जो आपका कावे है, वो हर कोई नहीं कर सकता है, जो प्रतीभा शाली व्यक्ति है, वो ही कावे रचना रच सकता है, और कभी-कभी ही उसमें ये चीज़ स्फूरित होती है, तो ये कौन मानते हैं, ये मानते हैं आपके जो अ शास्तर ग्यान और अभ्यास तो देखिए जो चीज हम पहले पढ़ रहे ते हैं जो आपका प्रतीभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास तो लगभग उन्हीं चीजों के इनों ने फोकस किया है सबसे पहली चीज प्रतीभा उसके बाद यह कहते हैं कि शास्तर का ज्यान भी पूछ जाता है कई बार आगे तक भी पूछ जा सकता है तो यह चीज एक ही है आप इसको याद कर लिजेगा यह वाली परिभाशा भी नेक्स से दिखिए अचारे वामन हुए हैं इन्होंने क्या माना है लोक व्यवहार या जिसको लोक व्यवहार कहते हैं या फिर विद्य और प्रकिर्ण यह तीन चीज इन रने मानी है कावे हेतू के अंतरगत तो इनकी प्रसिद परिभाशा है देखिए लोको विद्या प्रकिर्न नस्य काव्यांगनी तो देखिए अचारे जो वामन हुए हैं इन्होंने सबसे पहले क्या है काव्यांग शब्द का प्रियोग क किया है तो लोक से इनका मतलब क्या था लोक व्यवहार से और विद्या के अंतरगत तो पहले लोक व्यवहार से और विद्या के अंतरगत देखिए कौन कौन सी चीज़ें आती हैं जैसे आपका शब्द हो गया शब्द शास्त्र हो गया विधान कोश चंद शास्त्र ये जो सा आपकी मेंली जो कितनी चीज़ें इसमें इन्होंने रखी हैं इसके अंत्रगत इन्होंने जो आपका कावे परीचे है या कावे रचना का जो उद्योग है उसको इन्होंने डिसकस किया है और साथ ही साथ प्रतीभा और आपका जो उसको क्या कहते हैं कि रचित जो एकागरता है जो कवी की चित की एक आगरता उसको इनोंने इसमें स्थान दिया है प्रकीरण में तो ये जो सारी चीज़े हैं ये अचारे वामने मानी है और प्रतीभा को ही वो क्या कहते हैं कावे स्रीजन का मूल हेतु मानते हैं तो ये चीज़ें किसमें आएंगे आपके मूलता प्रतीभा के अंतरगत ही मानी जाती है तो इनकी जो परिभाशा है वो याद रखना आपको बहुत जरूरी है क्योंकि थोड़ा साइन होने हटके कही यह बात लोक, लोक वेभार, विद्या प्रकीरन विद्या और प्रकीरन ठीक है तो इसको आपने इस तरीके से याद रखना है अगले जो चीनतक हुए हैं, विचारक हुए हैं या अचारे हुए हैं या अचारे ममट हुए हैं ममट की जो प्रसीद रचना है वो कौन सी है, ये आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं ममट की प्रसीद रचना का नाम क्या है और ममटका समय कब था इन्ने कावेहतु किसको माना है देखें शक्ती, निपुनता और अभ्यास तो तीन चीज़ों को ममट ने माना है, देखें कौन कौन सी है, शक्ती, निपुनता और आपका अभ्यास ठीक है तो देखिए इनकी जो परिभाशा है शक्ति निपूर्णता लोक्षास्त्र काव्याद विक्षनात काव्यग्य शिक्षा भ्यास इती हेतु सतुत भवे तो ये कौन मानते हैं ये अचार्य मम्मट मानते हैं है न तो इन्होंने निपूर्णता शब्द का प्रियोग द अभ्यास करते रहेंगे तभी आप निपूर्णता की ओर पहुंच सकते हैं ये मानते हैं अचार्य मम्मट ठीक है तो वितपत्ती के अंतरगत जो सभी प्रकार का शास्त्री और लोकिक ज्यान इसके अंतरगत आ जाता है ये भी अचार्य मम्मट के संधर्ब में चीज कहे ज साया की ये शक्ती है ये एक ऐसा विशिष्ट संसकार है जो वस्तुत कवित्तो का बीज कही जा सकती है ठीक है तो आगे हम विस्तार से देखेंगे कि इन्होंने क्या कही है कवित्तो का बीज माना है कवित्त है न कावे का तो हम आगे पढ़ेंगे कविता को इन्होंने कहा कवी दा को नहीं, पृतिवाग को इन्होंने ये चीज कही है, यहां पर सिंपली आपने इस तरीके से ही याद रखना है कि इन्होंने कावे हितु किस-क्स चीज़ को माना है, शक्ती, निपूनता और अभ्यास, तो ऐसे ही प्रशन पूछा जा सकता है कि आपका शक्ती, निप तो रसकंगाधर इनकी प्रसीद रचना है देखिए इन्होंने केवल प्रतीभा को ही कावय का हेतु माना है तो देखिए ये क्या मानते हैं कि सिर्फ और सिर्फ जो प्रतीभा है वो ही कावय का प्रमुक कारण माना जाता है आगे देखिए इनकी जो परिभाशा क्या है तस्य प्रतीभावादी अचारे इनको कहा जाता है। तो इनके समंद्ध में ये चीज बहुत जादा मौटपूर्ण है। इनके अनुसार देखिए क्या गएते हैं कि आपका जो कावे निर्मान के लिए अनुकूल शवदार्तों की उपस्तिति का नाम प्रतीभा है। तो देखिए अनुकूल शबदार्थों के लिए, हैंना, शबदार्थों की जो उपस्थिती है, कवे के निर्वान के लिए, उसी को उन्होंने क्या माना, कि वो ही प्रतीभा है, हागे हम बिस्तार से दिखेंगे, कि प्रतीभा के लिए, कौन सा विद्वान, क्या चीज कहता है और अलग-अलग तरीक से उन्होंने प्रतीभा को प्याख्याइत किया है तो यहां पर mainly जो प्रमुख संस्कित के अचारे थे वो किन-किन चीजों को कावे का प्रमुख हे तू कावे का प्रमुख कारण मानते हैं वो चीज मैंने आपके बीच में रख दिय अगर आप यह चीज भी पढ़ लेते हैं तो आपके लिए बहुत जादा यह beneficial होने वाला है चलिए अब हम देख लेते हैं आपकी जो कावे किये हेतू के अंत्रगत जो पहले हेतू माना जाता है पहला जो कारण माना जाता है वो कौन सा है वो प्रतीभा है तो इसके बारे म हम जान लेते हैं कि प्रतीभा के समद में अचारे क्या कहते हैं देखिए प्रतीभा का स्थान सबसे उपर है या सरव पर ही माना जाता है कि अगर आपके पास टैलेंट ही नहीं होगा आपके पास प्रतीभा नहीं है हुनर नहीं है तो आप कुछ भी नहीं कर सकते ये चीज बहुत जरूरी है कावे रचना के लिए ही नहीं लेकिन दूसरे जो भी हम काम करते हैं अपने नीजी जिन्दगी में वहाँ पर भी टैलेंट का होना बहुत जरूरी है टैलेंट की ही आज की कदर में है ठीक है तो महीम भट इसे कभी का तृतिय नेत्र कहते हैं तो दीखिए ये वाली स्लाइड आपके लिए बहुत जादा महुत पूर्ण है क्योंकि यहां से हो सकता है प्रशन बन जाए कि आपका जो कावे हितु के अंत्रगत आने वाली प्रतीभा है उसको किस विद्वान ने क्या चीज कहा है तो सबसे पहले यहां पर महीम भट आ गए तो इनों कि अभाव में कहते हैं कि सर्जना नहीं हो सकती साहित्यकी इसलिए जो भटताथ हुए है या इनको भट्टाथ भी आपने देखा वगा करी पर लिखा होता है तो मुललामिन के बट्टाथ तो इनोंने क्या किया है नए नए भावों के उन्मेश से युक्त प्रग्या को प् नेक्स ते देखिए अचारे ममठ कावे प्रकाशिन की प्रसिद रचना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर देखिए इन्हों ने क्या किया है प्रतीभा को कावे का बीज माना है जो चीज मैंने पहले ही आपको कह दी थी थी थोड़ी सी हिंट मैंने आपको दी किसने माना है यह अचारे मममठ मैंने माना है ठीक है जबकि जो कुंतक है देखिए जिनका वकृट्टी संपरदाय रहा है वो क्या मानते हैं यह प्रतीभा उस शक्ति को माना है जो शब्द और अर्थ में अपूर्व सौंधरे की स्रिष्टि करती है यह कूम आनते हैं जो आपके अचारे कुंतक हुए हैं, उन्होंने ये चीज मानी है, तो ये वाली स्लाइड में हमने देखा कि अलग-अलग तरीके से अलग-अलग विद्वानों ने ब्याख्याइद किया है प्रतीभा के बारे में, तो इसके अलावा डॉक्टर नगेंदर ने भी कुछ चीज कही हैं, आपके जो अचारे रामचंदर शुक्ल हुए हैं, उन्होंने भी बहुत सारी चीज़ें कही हैं, तो वो भी आप एक बार जरूर देख लीजिएगा, चलिए, अब हम देख लेते हैं, इसके बाद आगे जो राजशेकर हुए हैं, पंडित राजशेकर वो क्या कहत हैं, तो यह देखिए, जो शब्दों के समुहों को, अर्थों के समुधाय को, अलंकारों एवं उक्तियों को, तथा अन्याने कावे समगरी को, रिदय के भीतर प्रतिध्वनित करती है, उसे प्रतिभा कहते हैं, तो देखिए, इन्होंने बहुत सारी चीज़ें इसमें समा कावे के लिए, तो यहां पर इन्होंने ये चीज़ रखी है, एक बार फिर से कि शब्दों के समुहों को, अर्थों के समुधायों को, अलंकारों और उक्तियों को, है ना, इनके साथ अन्या जो कावे के समगरी है, उनके भीतर, जो हिरिदय के भीतर प्रतिध्वनित करती ह इन सब चीज़ों को हमें, उसी का नाम क्या है, प्रतिभा है, मान लिजिए आप किसी चीज़ को देखते हैं, उसको लेकर कि आप कुछ एक थौट्स आपके माइन में आते हैं, कुछ एक शब्द आते हैं, ठीक है, उन चीज़ों को आप जब अलंकारों और उक्तियों के ज कि राजशेकर ने काव्यकिकितने भेद गिये हैं कारियत्री और भावित्री नाम से, तो देखिए कारियत्री और भावित्री दो प्रतिभाएं हैं, कारियत्री प्रतिभा क्या होती है, ये जनमजात हमें मिलती है, ठीक है, जैसे आपने देखा होगा कि पहले से ही कोई व् related इसका संबंध होता है, तो दो चीजunden आहां पर अचारी रामचेंद्र शुकल देखिए आगे क्या कहते हैं हम इन्होंने प्रतीभा को क्या कहा है, अंतहकरण की उद्भावित क्रिया के रूप में व्याख्याइट किया है अचारे रामचेंद्र शुकल ने, कि हमारे अंतरकर्ण की जो अभिवक्त उद्भावित करिया है, जो हमारे अंतरमन में उद्गाटी तो होती रहती हैं चीजें, उन्हीं को इन्होंने क्या कहा है, प्रतीभा के रूप में लाया है, तो दिये थे राजशेखर और अचारे र नाम है, रुद्रट, तो रुद्रट क्या कहते हैं, प्रतीभा से कवी शवदार्थ सामर्थ प्राप्त करता है, तो ये चीज़ भी कौन मानते हैं, रुद्रट कह रहे हैं, कि प्रतीभा से क्या होता है, कि आपका जो कवी है, वो क्या करता है, शवदार्थ का जो सामर्थ ह वो प्राप्ट करता है कि किस शब्द का ़र्थ निकलता है, और भियुत्पत्ति से कावगय को दोशमुक्ट करता है. ध्युत्ति मतलब भाँगयता आपका, जो मैंने पहले भी कहा था, आपका पांडित्य जिसको कहते हैं। ठीक है? आपकी निपूनता जिसको कहा जा सकता है उससे वो क्या करता है? उसको दोश्मुक्त कर देता है, है ना? Next है, उसके बाद आगे की अलंकार आधी कावे तटों से उसको वो सम्रिध करता है तो सबसे पहले उसने क्या किया? शब्दात का जो सामर्थे प्राप्त कर ले किया अच्छाइज शब्द का यह अर्थ है रची उसको स्रिजित कर दिया तो ये रुद्रट मानते हैं आपका काव एतु के संदर्म में या प्रतीभा के संदर्म में इन्होंने ये चीज कही है तो इन्होंने आगे देखिए इन्होंने भी दो भेद किये हैं लेकिन इनके भेद का नाम क्या है सहजा और उत्पाद्या है तो देखिए सहजा उत्पाद्या कारियत्री भावयत्री ये नाम किस से है मिलान के लिए आ सकता है कि इस तरह किसे पूछे जा सकता है सहजा और उत्पाद्या होगा तो वो रुद्रट ने दिया है तो देखिए सहजा नाम से ही पता चल पाए है जो सहज हैं जो इश्वरी शकती है जो जनम जात मिली है किसी विक्ति को उन्हें ही कहा जाता है सहजा आपका प्रतीबा दूसरी होती है उत्पाद्या जिसको हम किसी समाल से सीखते हैं या किसी दूसरी ब्रक्ति या जो हम खुद सीखते हैं उसको कहते हैं उत्पाद्या ठीक है और उत्पाद्या देखिए सहजा इश्वरी शक्ती है और उत्पाद्या शास्त्रान लोक अनभव और सत्संग से प् आगे देखिए हему चंद्र हेमचंद्र क्या कहते हैं प्राकृत का पाणिनी ने कहा जाता है तो इनके जो प्रसित रचना है कौन सी है काव्यानुषासन है है इस में इनोंने कौन सी चीज कई यह देखिए यह कहते हैं कि प्रतिभा को कावैहेतु तथा उत्पत्ति और अभ्यास को उपकारक माना है उनने प्रतिभा के दो भेद किये हैं तो दीखिए दो भेद उनने कौन कौन से किये हैं शेम जैसे आपके रुद्रड थे वो ही इनोंने माने हैं थोड़ा से नाम चेंज कर दिया है तो सहजा को जनमजात आगे ब्रेकेट में लिख भी दिया है और ओशिधी की जो आपकी उतपाद दिया थी उसको इन्होंने सिर्फ ओशिधी की नाम दिया है मतलब जो हम श्रम से प्राप्त करते हैं संघर्ष से प्राप्त करते हैं जो हम सीखते हैं ठीक है वो आपकी गिसमे आती है वो औशिदी की प्रतीभा की अंतरगत आती है तो यहाँ पर देखिए रुद्रट और हेमचंदर की थी पीछे अमने राजसेकर रामचंदर शुकल की जो परिवाशाएं या फिर जो प्रतीभा की समंद में उनके विचार थे वो रखे इसके अलावा अन्य विद्वा के अलावा भी हुए है और प्रतीभा के अंतरगत बहुत सारी विद्वान आपके ऐसे भी हुए है जिनोंने अन्य चीज़ें भी कही है ठीक है जैसे आपके जो जैदेव थे या ना जिनके प्रसिद्द चुरचना है देखिए चंद्रा लोग है उन्होंने उसमें जो प्र उनको भी एक बार जरूर देख लीजिएगा जैसे आनंदवर्धन मानते हैं कि ये जो वित्वत्ति और प्रतीबा हैं ये दोनों का कावेहेतू हैं ये दोनों ठीक है और लेकिन इसमें ये मानते हैं कि जो प्रतीबा है उसका वीशेश महत्तो है ये कौन मानते हैं ये आनंद प्रतीबा को लिया था, उसके बाद जो ब्यूत्पत्ति और अभ्यास है, उसके संदर्म में क्या का जाता है, हालां कि हम पहले ये चीज़ बता चुके हैं, कि ब्यूत्त्ति देखिए, विभिन, कावियों, शास्त्रों और लोक वेवारों से प्राप्त किये गए ज्ञान को ब्यूत्त्ति कहते हैं, ठीक है, तो देखिए, ये देखिए, कि जो आपका कावियों, शास्त्रों और लोक वेवारों से प्राप्त किया गया, जो हमारा ग्यान है, पहले तो आप हमारे पास हुनर है, उस हुनर के जरीए हमने क्या किया, ग्यान को ग्रहित किया एक तरीके स संचाय किया उसका, ठीक है, समझा उस चीज़ को, उसको ही क्या नाम दिया, ब्युत्पत्ती दिया और इसी से इसका अर्थ बहुग्यता और प्रगाड पांडित्ते अभील दिया जाता है, तो ये चीज़ मैंने आपको पहले ही डिसकस कर दी थी, ब्युत्पत्ती और अभ्य व्यर्थ है कहने का मतलब इनका ये है, कि ब्युत्पत्ती क्या है, उचित और अनुचित को समझने में आपकी समझ कितनी है, वो है आपका ब्युत्त्ती, आगे है देखिए अभ्यास, तो कावे रचना के लिए निष्ठा पूर्वक बार-बार किये जाने वाले प्रयत्नो को, प्रयत्नों की जो अखंड श्रिंखला ही अभ्यास है, जैसे यहां 13 हो गया है, इसमें राज ही होगा, राज शेकर की अनुसार देखिए क्या है, निरंत्र प्रयास करते रहने को ही क्या कहा जाता है, अभ्यास कहा जाता है, तो ये तो आप सब लोग समझते हैं कि कावे रचना, बलकि जो दूसरा काम भी है, उसको भी हम निरंत्रता के साथ करते रहेंगे, बार-बार उसका अभ्यास करेंगे, तब ही साहित्या की जो रचना, तब ही अन्या जो हमारा काम हम कर रहे हैं, उसको सही तरीके से हम कर सकते हैं, जैसे हम UGC NET की, अगर continuity में अभ्यास करते रहेंगे, तब ही हम पढ़ते रहेंगे, उसको अच्छे से समझते रहेंगे कि किस चीज में कौन सी चीज वर्नित है, तो इसलिए जो प्रतीभा, व्युत्पति और अभ्यास, ये तीन मुख्य कारण माने जाते हैं, काव्य के, इनके चलते ही काव्य का रचना होती है ठीक है, लेकिन कुछ एक कारण ऐसे भी होते हैं, जब माननी जाब के पास प्रतीभा, व्युत्पति और इनसे काव्य रचना नहीं हो रही है, तो कई वार और भी चीज़ें होती हैं, कौन सी हैं, वो हम अब देख लेते हैं, तो देखिए, उन चीज़ों को कहा जाता है, उनको कहते हैं हम काव्य की प्रेरक वरितियां, मतलब जो हमें प्रेरित करती हैं, कौन-कौन सी चीज़े हैं देखिए, इसमें, देखिए, सबसे पहले तो देख लेते हैं कि प्रेरक वरितियां क्या चीज़े हैं, देखिए, जहां प्रतीभा और व्युत्पति के रहने प आपके पास क्या है कि आप किसी चीज को देखे प्रेरिद हो रहे हैं, है ना, तो उन्हीं को क्या कहते हैं, प्रेना देने वाली वृतियां या प्रेरक वृतियां कहा जाता है, ठीक है, तो कावे की जो प्रेरक वृतियां है, वो कितनी है, में लिए तीन है, ये प्रशन बन स के इन तीनों चीज़ों में क्या-क्या चीज़ें शामिल होती हैं, स्वंदर्य के प्रती आकर्षन और कौतुख, यह यहां पर थोड़ा सा गलत हो गया है, इसके लिए में ख्शमा चाहूंगा, यह मिस्टेक हो गया हमसे टाइप करने में, स्वंदर्य के प्रती आकर्षन और कौतुख वृतियां ये क्या करती है कावे की पिष्ट भूमी तियार करती है कौन कौन सी जो सौंदर्य की प्रति आपका आकर्शन है और दूसरा आपका कौतुख है कुतुखल है जिग्यासा है वो क्या करती है आपको आपके कावे की एक तरीके से वो बैक्ग्राउंड उसके नीव रख देती है, पिष्ट भूमी तियार कर देती है, और जो आत्मा विव्यक्ति है, उससे क्या होती है, कावे की रचना होती है, तो ये बहुत ही महतफ़ून चीजे हैं, तीन चीजे हैं कावे की प्रेरेकुपृतियां, इसके अलावा भी दोस् हो सकता है, चल पड़ेगा, लेकिन यहीं पर आपने इतिशरी नहीं करना है, इसके अलावा बहुत बार हो सकता है, इससे बाहर से कुछ एक चीजें पूछी जाएं, तो आपके पास जो भी पुस्तके हैं, जहां पर भी आपको कावे हेतू, कावे प्रियोजन और कावे लक प्रिक्षा के लिए कौन सी चीज मौत पून है, कौन सी नहीं है, यह कहना बहुत ही मुश्किल होता है, तो इसलिए आप एक बार उनको जरूर देख लीजिएगा, अगर आप चाहते हैं कि आप हमारे थूर वो चीजें लेना चाहते हैं, तो हम आपको उसके लिए भी टेल प्रिक्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें, तो फिर मिलेंगे नई उर्जा और नई स्पूर्ते के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जैहिंद!